90% लोग इसी रेमेडी का यूज़ करके अपने बालों को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाते हैं, बहुत ज़्यादा चमकदार बनाते हैं एंड बहुत ही ज़्यादा सिल्की बनाते हैं। जब हम पार्लर में हेयर स्मूथनिंग कराते हैं, फिर हेयर रीबॉन्डिंग कराते हैं, तो उससे हमारे बाल ना तुरंत से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं, बहुत सिल्की हो जाते हैं, बट हमारे बालों को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। हमारे बाल बहुत तेज़ी से झड़ने लगते हैं, टूटने लगते हैं। तो पार्लर में हेयर रिबॉन्डिंग या फिर स्मूथनिंग कराने से अच्छा है कि हम इस रेमेडी का यूज़ करके अपने बालों को सेम उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट बना सकते हैं, उतना ही ज़्यादा चमकदार बना सकते हैं, उतना ही ज़्यादा घना भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हम जब रिबॉन्डिंग कराते हैं ना तो उससे हमारे बाल डैमेज होते हैं ना कि हमें उससे बेनिफिट होता है। बट इस रेमेडी को यूज़ करके आप अपने बालों को लंबा भी कर सकते हैं, बालों को बहुत तेज़ी से घना भी बना सकते हैं एंड नए बालों को उगा भी सकते हैं। फ्रेंड्स, ये हमारे हेयर रूट पर भी वर्क करेगा, जिससे हमारे जो hair growth है ना वो बहुत ज़्यादा फास्ट होगा। एंड आपने ये नोटिस किया होगा कि जो हमारे हेयर लेंथ होते हैं ना, एंडिंग्स में बहुत ज़्यादा रफ हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा फ्रिजीनेस का प्रॉब्लम वहाँ पर आ जाता है, दो मुँहे बालों का प्रॉब्लम आ जाता है एंड उसमें हेवीनेस ख़त्म हो जाता है, बिल्कुल हवा में उड़ने जैसा लगता है ना। तो फ्रेंड्स, अगर ऐसे आपके बालों का सिचुएशन है तो आप प्लीज़ इस रेमेडी को एक बार, कम से कम एक बार यूज़ करके देखिए। आपके बाल बहुत तेज़ी से घने होंगे, बहुत तेज़ी से लंबे भी होंगे एंड जो एंडिंग्स में जो हैवीनेस ख़त्म हो गया है ना, वो हैवीनेस वापस आएगा। एंड सबसे खास बात, आपको इस रेमेडी को बनाने के लिए कोई भी खर्चा करने का ज़रूरत ही नहीं है। आपको ये घर पर ही सारी चीज़ें अवेलेबल मिल जाएंगी, उन्हीं सारी चीज़ों से आपको ये रेमेडी बनाना है एंड अपने बालों पर अच्छे से अप्लाई करना है। देन आपको इसे हेयर वॉश कर लेना है। इतना ही सिर्फ आपको करना है एंड आपके बाल कुछ इसी तरह से घने होंगे। फ्रेंड्स, ये मैं खुद ही हूँ एंड मेरे बालों का घनापन आप देख ही सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको सीवियर से सीवियर हेयर फॉल का प्रॉब्लम है, आपके मांग धीरे धीरे चौड़े होते जा रहे हैं, तो भी आप इस रेमेडी को यूज़ कीजिए। ऑल इन वन रेमेडी है, आपको बहुत अच्छा इससे रिजल्ट मिलने वाला है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले आप कोई भी बर्तन में थोड़ा सा पानी ले लीजिए, दैट मीन्स आधा ग्लास के करीब। एंड यहाँ पर आपको आधा चम्मच के करीब चाय पत्ती डालना है, वही चाय पत्ती जो हम घर में चाय बनाने के लिए यूज़ करते हैं। अब इसे आपको उबाल लेना है बिल्कुल अच्छे से। एंड फ्रेंड्स, यहाँ पर आप हाई फ्लेम पर भी इसे उबाल सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये पाँच मिनट में ना अच्छे से उबल जाएगा एंड ये बहुत मतलब ईजिली तैयार हो जाएगा, ठीक है। जब ये उबल जाए उसके बाद आपको इसे कोई भी कटोरी में छान लीजिए, कोई भी छलनी की मदद से। ये जो चाय का पानी हमें मिलेगा ना फ्रेंड्स, यही पानी हमें इस मास्क को तैयार करने के लिए यूज़ करना है। ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है एंड हमारे बालों को ना बहुत ही अच्छा सा कलर देने में भी हेल्प करता है। अब अगला स्टेप में हमें कोई भी बाउल ले लेना है एंड यहाँ पर हमें डालना है मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी जितना हमारे फेस के लिए इफेक्टिव होता है ना, सेम उतना ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है हमारे बालों के हेल्थ के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। अब अगला इंग्रेडिएंट हमें चाहिए होगा बनाना। फ्रेंड्स, बनाना ऐसा यूज़ करना है जो कि बहुत ज़्यादा पका हुआ हो। बनाना में विटामिन ए होता है एंड फोलेट होता है, जो हमारे बालों में एक्स्ट्रा साइन एड करने का काम करता है, हमारे बालों को बहुत ज़्यादा चमकदार बनाने का काम करता है। तो कई बार हमारे घरों में ना जो केला खाने लायक नहीं बचता है, उसे आप अपने बालों के लिए यूज़ कर सकते हैं। वो हमारे बालों को बहुत ज़्यादा हेल्दी बनाता है एंड बहुत ज़्यादा साइनी बनाता है। तो इस चाय वाले पानी को थोड़ा थोड़ा करके आप डालिए एंड इसे अच्छे से मैश कर लीजिए। आप चाहे तो मिक्सी में इसे पीस भी सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। पीसेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि इससे छोटे छोटे पार्टिकल्स नहीं मौजूद रहेंगे। ये बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो जाएगा। अब अगला इंग्रेडिएंट हमें डालना है फेनुग्रीक सीड पाउडर। फ्रेंड्स, अगर आपके पास ये पाउडर फॉर्म में अवेलेबल नहीं है तो आप इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लीजिए एंड इसका पाउडर फॉर्म तैयार कर लीजिए एंड छान करके उसके बाद यूज़ कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब अगला इंग्रेडिएंट हम यहाँ पर थोड़ा सा हनी यूज़ कर रहे हैं। हनी हमारे बालों को हाइड्रेटेड रखने का काम करता है, हमारे बालों में मतलब फ्रिजीनेस का प्रॉब्लम आने नहीं देता है। अब इन सारे चीज़ों पर आपको थोड़ा-थोड़ा करके चाय का पानी डालते जाना है एंड बिल्कुल अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में आपको इसे लिक्विडी कंसिस्टेंसी में छोड़ना है कम से कम 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद आप देखेंगे तो ये जो लिक्विडी कंसिस्टेंसी वाला पेस्ट हमने छोड़ा था ना, ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। जैसा कंसिस्टेंसी हमें चाहिए वैसा आपको मिल जाएगा। क्योंकि इस पर हमने फेनुग्रीक सीड पाउडर डाला था ना, तो उसमें वाटर एब्जॉर्बिंग पावर बहुत ज़्यादा होता है, ये फूल जाएगा। तो इसलिए आपको स्टार्टिंग में थोड़ा सा लिक्विडी कंसिस्टेंसी में से छोड़ना है, ठीक है फ्रेंड्स। अब ये पेस्ट बिल्कुल आपका रेडी है, आप इसे मिक्सी में ग्राइंड कर सकते हैं बिल्कुल और भी ज़्यादा स्मूथ बनाने के लिए। उसके बाद आप अपने पूरे बाल पर, पूरे लेंथ पर अच्छे से अप्लाई कीजिए एंड कम से कम आधा घंटा के लिए अपने बालों पर लगे रहने दीजिए। उसके बाद अपने बालों को कोई भी शैम्पू की मदद से धो लीजिए। यकीन मानिए फ्रेंड्स, फर्स्ट एप्लीकेशन के बाद ही आप देखेंगे कि आपके बाल बहुत ज़्यादा चमकदार हो गए हैं, बहुत ज़्यादा शाइनी हैं, बहुत सॉफ्ट हो जाएंगे। फ्रेंड्स, अब क्वेश्चन ये आता है कि हमें सप्ताह में कितना दिन इसे यूज़ करना है। फ्रेंड्स, वीक में सिर्फ आप एक दिन इसे यूज़ कर लो। ये इतना ज़्यादा पावरफुल है, इतना ज़्यादा पोटेंट है हमारे बालों को हेल्दी रखने के लिए, आपको दोबारा यूज़ करने का ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। सिर्फ वीक में आपको एक दिन यूज़ करना है। हर वीक आप सिर्फ एक एक दिन यूज़ करते जाइए, आप कुछ ही दिन में देखेंगे आपके बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड सिल्की हो जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा चमकदार हो जाएंगे एंड लस्टर आपको मिलेगा आपके बालों में। बालों का झड़ना फर्स्ट एप्लीकेशन के बाद ही बहुत कम हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, जाइए इस रेमेडी को यूज़ कीजिए, अपना एक्सपीरियंस हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।